जय हिंद दोस्तों, आज हम आपको ड्रावर के अंदर fingerprint lock कैसे लगाएं इसके बारे में डिटेल में जानकारी देंगे। बाकी स्टेप बाय स्टेप आपको समझाएंगे भी। बस आपको क्या करना है, वीडियो पूरा और ध्यान से देखना है। यहाँ पे देखेंगे मेरे पास है escozor कंपनी का smart cabinet lock है, जो यहाँ पे दोस्तों फिंगर से ऑपरेटिंग होता है। बाकी इसकी प्राइस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे 5500 मेंशन हुआ है, लेकिन आपको ये 3000 के अराउंड मिल जाता है। इसको दोस्तों हमने अमेजोन से परचेस किया। बाकी इसके अंदर का मटेरियल मैं आपको दिखा दूँ तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये पॉलीथीन के अंदर जो फिंगर लगाने का रहता है वो यहाँ पे दिया गया है। और बाकी इसके अंदर मैं और भी क्या क्या चीज़ें दिखाता हूँ। ये छोटा सा की है और ये देखेंगे जो lock रोकने वाला सिस्टम है वो दिया हुआ है। बाकी ये lock बॉडी है जिसके अंदर मतलब lock का पूरा सिस्टम है। यहाँ पे देखेंगे lock का पिन है, बाकी कुछ इस तरह से है। और इसके अंदर देखेंगे तो क्या है, यहाँ पे देखेंगे छोटा सा पॉलीथीन है, इसमें भी छोटा स्क्रू दिए सो है। बाकी सबसे नीचे यहाँ पे आपको यूजर मैनुअल मिल जाता है, जिसको अगर आप देख के लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। यहाँ पे अगर यहाँ पे देखेंगे तो आपको मार्कर देखने को मिल जाता है, इसके मतलब हिसाब से भी आप लगा सकते हैं। बाकी दोस्तों ये हमारा ड्रावर है, इसके अंदर हम lock को लगाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले क्या करेंगे, जो ड्रावर है उसका सेंटर निकालेंगे, क्योंकि कभी भी lock को सेंटर में ही लगाया जाता है। तो सेंटर में पहले मार्किंग कर लेंगे। मार्किंग करने के बाद गुनिया से इस तरह से उतार लेंगे। उतारने के बाद इसका हाइट का मेजरमेंट करेंगे। तो हाइट यहाँ पे दोस्तों 1 इंच 1 सूत रखेंगे, यानी कि 30 mm रखेंगे। और वो मार्किंग रखने के बाद दोस्तों उसमें गुम्मा से मार्किंग कर लेंगे। बाकी यहाँ पे दोस्तों इसका जो मतलब होल है, होल करने का जो चौड़ाई है यहाँ पे 16 mm है। 16 mm के अगर बीट से आप होल करते हैं तो एकदम परफेक्ट तरीके से होल हो जाता है। क्या आपने ये lock कभी लगाया है? अगर लगाया है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। यहाँ पे जो हमारा ड्रावर है अंदर बाहर दोनों तरफ से लेमिनेट फिनिश है, तो इसको थोड़ा थोड़ा घुमा के लगा देंगे तो जो होल है थोड़ा फ्री हो जाता है, तो मतलब लगने में काफ़ी आसान हो जाता है। और बाकी यहाँ पे देखेंगे छोटा सा मतलब होल दिया हुआ है लाइटिंग के लिए, इसको आपको ऊपर रखना है, ऊपर रख के इसको फिटिंग करना है। यहाँ पे दोस्तों मैं जब फिटिंग कर रहा था तो हमको एक प्रॉब्लम हुआ। प्रॉब्लम क्या हुआ, जो इसमें स्क्रू दिया हुआ था वो हमको छोटा पड़ रहा था। तो उसके लिए हमको इसमें इसको क्या करना है, ये जो हमारा प्लेट दिया हुआ है जो फिटिंग करने के लिए, इसको हम इस पर रख देते हैं सही तरीके से, सही जगह पे जहाँ पे हमने इसको फिक्स करना है। और उसमें पेंसिल से मार्किंग कर लेते हैं। मार्किंग करने के बाद क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा खड्डा लगा देंगे एक सूत ऐसा, तो जो हमारा स्क्रू है पकड़ लेगा, क्योंकि इसमें दूसरा स्क्रू बैठ नहीं रहा था, क्योंकि हमारे पास जो स्क्रू था थोड़ा मोटा था और ये वाला स्क्रू थोड़ा बारीक साइज़ का था, इसीलिए हम इसमें दूसरा स्क्रू नहीं लगा पाए। तो वही स्क्रू लगाने के लिए यहाँ पे थोड़ा खड्डा कर देंगे तो स्क्रू का जो लेंथ है वो थोड़ा मतलब बराबर इसमें फिट बैठ जाएगा। तो यहाँ पे जो खड्डा है हम आधे इंच फर्शी से लगा रहे हैं, लगभग हमारा जो खड्डा है वो कंप्लीट होने को है। तो यहाँ पे देखेंगे ये जो खड्डा कंप्लीट हो गया। बाकी इसमें इस तरह से अगर बैठ जा रखते हैं तो ये बैठ जाएगा। बाकी दोस्तों इसको फिटिंग करने जैसे पहले मैं आपको बताया था कि उसको ऊपर रखना है होल को। बाकी यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो दो होल दिया हुआ है। जो स्क्रू का मैंने बात कर रहा था कि स्क्रू लगा फिटिंग करना है, वही हो स्क्रू इसमें ये होल के अंदर फिटिंग होगा। और यहाँ पे देखेंगे अच्छे तरीके से इसको लगा लेना है। बाकी जो प्लेट है उसके बीच में मतलब होल दिया हुआ है, उसके रास्ते आपको वायर को निकाल लेना है। बाकी ये इसका स्क्रू है जो इसमें फिटिंग करना है।
अभी ये स्क्रू का लेंथ दोस्तों इसके हिसाब से बराबर हो गया है। अब हम इसको अच्छी तरीके से मतलब होल के अंदर मतलब लगा लेते हैं और लगाने के बाद इसको स्क्रू ड्राइवर से टाइट करना है, ना कि मशीन से नहीं टाइट करना है, क्योंकि इसका जो भी मटेरियल है प्लास्टिक का है तो टूटने का चांस रहेगा। तो इसके लिए आप स्क्रू ड्राइवर से ही टाइट कीजिए, काफ़ी बेटर रहेगा। तो यहाँ पे हम दोनों जो स्क्रू है उसको अच्छी तरीके से लगा लेते हैं और लगाने के बाद इसके साइड साइड में भी दो होल दिए हुआ आप यहाँ पे देख सकते हैं सामने, तो दो होल में भी इसमें स्क्रू दिया हुआ है आधा इंच का, उसको इसमें फिटिंग कर देंगे तो ये क्या अपनी जगह पे परफेक्ट तरीके से फिटिंग हो जाएगा। तो यहाँ पे एक स्क्रू हमारा फिटिंग हो चुका है। अब हम दूसरे स्क्रू फिटिंग कर देते हैं। तो पूरा स्क्रू दोस्तों फिटिंग हो चुका है। सामने के यहाँ पे देखें कुछ इस तरह से फिटिंग हो चुका है। अब हम क्या करें दोस्तों, जो लॉक बॉडी उसको लगाएंगे तो यहाँ पे ड्रावर का सेंटर निकालेंगे। ये देखेंगे ये लॉक बॉडी है और इसमें अगर ढक्कन इस तरह से खोलते हैं तो यहाँ पे बैटरी लगाने के लिए और होल में होल जो दिया हुआ स्क्रू फिटिंग करने के लिए वो दिया हुआ है। बाकी दोस्तों इसका वायरिंग फिटिंग किस तरह से करना वो ध्यान से समझने वाली बात है। अगर ये गड़बड़ हो जाएगा तो ये लॉक बराबर काम नहीं करेगा। तो यहाँ पे अगर ध्यान से आप देखेंगे तो ये एक तरफ देखेंगे तो आपको जो वायर है वो दिखता मिलेगा और पीछे तरफ देखेंगे तो एकदम प्लेन प्लास्टिक आपको दिखने को मिल जाता है। बाकी ये दोस्तों जो वायर दिख रहा है उसको आपको ऊपर रखना है, ऊपर रख के इस तरह से इसमें प्रेस कर देना है तो ये मतलब इसके अंदर अच्छी तरीके से फिटिंग हो जाता है। तो यहाँ पे हमारा फिटिंग हो चुका है। अब इसको दोस्तों क्या करेंगे, वायर को अंदर अच्छी तरीके से रख देंगे ताकि मतलब आपको वायर एकदम बराबर रख लेना है, इधर उधर दबे नहीं, नहीं तो कट जाएगा। बाकी इसको इसके ऊपर अच्छी तरीके से रख लेना है और रखने के बाद स्क्रू से इसको फिटिंग करना है। बाकी एक चीज़ बताना चाहूँगा, जो मतलब मोहरिया जो मत्था है ड्रावर का उसको लेवल रखना है, लेवल से थोड़ा डाउन रखेंगे तो अच्छा रहेगा, मतलब बाहर ना होने पाए, कहने का मतलब ये है। बाकी स्क्रू से इसको फिटिंग कर देंगे। ये भी प्लास्टिक बॉडी है, थोड़ा देख के आपको फिट करना है। बाकी दोस्तों ये बैटरी इसका है, बैटरी को इसमें इंसर्ट कर देना है। इसमें आपको माइनस प्लस देख के ही लगाना है, अगर उल्टा लग जाएगा तो दिक्कत हो जाएगा। तो यहाँ पे देखेंगे ये माइनस है और बाकी माइनस को स्प्रिंग पे रखना है, बाकी प्लस को आपको उसके दूसरे सिरे में रख देना है। रखने के बाद इसमें क्या करना है, इसका जो कैप है वो लगा देना है। और बाकी जो होल वाला है यहाँ पे देखेंगे होल के लिए भी कैप दिया हुआ है, लगने के बाद कुछ इस तरह से ये हो जाता है। बाकी यहाँ पे जब फिंगर लगाएंगे तो ये ऑपरेटिंग करना शुरू कर देता है। और ये दोस्तों यहाँ पे देखेंगे तो ये लॉक को रोकने के लिए है। अगर आप चाहें तो इसको भी लगा के लॉक को रोक सकते हैं, अगर आप चाहें तो प्लाईवुड में भी खड्डा करके रोक सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको प्लाईवुड में खड्डा करके भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आपको इस पर फेविकोल लगा देना है मार्किंग करने के वास्ते। बाकी इसको फिंगर लगाएंगे तो ये नीचे हो जाएगा और ये अपने आप ही ऊपर हो जाता है, इसको ऊपर करना नहीं पड़ता है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा मार्किंग कंप्लीट हो चुका है। अब हम ड्रावर को निकाल देते हैं। निकालने के बाद जो जगह है उसका मार्किंग कर देते हैं। मार्किंग करने के बाद 6 mm बीट से होल लगा देते हैं। होल लगाने के लिए आपको क्या करना है, जो भी बीट है आप लिए हैं उसमें मतलब डीप के हिसाब से आप टेप लगा दीजिए, उससे होगा ये कि अपना मतलब जो खड्डा है वो ज़्यादा नहीं हो पाएगा। अगर ज़्यादा हो गया तो दिक्कत हो जाएगा, मान लीजिए उस पार चला जाएगा तो दिखने में अच्छा नहीं दिखेगा। बाकी यहाँ पे फर्शी का इस्तेमाल भी थोड़ा करके होल को मतलब परफेक्ट साइज में कर देते हैं। करने के बाद इसको lock को फिटिंग करके देखेंगे बराबर हुआ है कि नहीं। दोस्तों अगर आप मेरी जानकारी आपको थोड़ा भी अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं कारपेंटर से रिलेटेड सभी वीडियो बनाता रहता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों लगभग हमारा जो होल है वो कंप्लीट हो चुका है। बाकी हम ड्रावर को इसके अंदर डाल देते हैं और डाल के चेक करते हैं lock फिटिंग होते हैं। यहाँ पे देखेंगे lock बराबर फिटिंग हो चुका है। बाकी दोस्तों इसमें बताना चाहूँगा, जैसे मैंने आपको बोला था कि पहले lock ऑटोमेटिक है, अपने आप ही ऊपर हो जाता है। बाकी इसमें मैं अपना फिंगर इस मतलब सेटिंग नहीं किया हूँ, क्योंकि जिसके घर पे मैं काम कर रहा था वो हमको सेटिंग करने के लिए अलाउ नहीं किए थे। वो बोले थे कि खाली मेरे फिंगर से इसको सेटिंग करना है, आप आपके फिंगर से मत सेटिंग कीजिए। तो यहाँ पे मैंने अपने फिंगर नहीं लगाया है। बाकी इसके बारे में जो भी डिटेल था मैंने आपको बता दिया है। बाकी एक चीज़ और बच गया वो भी बता देता हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे देखेंगे छोटा सा की है जो कि इमरजेंसी में काम आने वाला है। अगर बैटरी अंदर डिस्चार्ज भी हो गया तो इसको नीचे से इस तरह से मतलब लगा के आप, ये टाइप सी रहता है और पावर बैंक की मदद से इसको खोल सकते हैं। ये की का काम करता है, इस तरह से मतलब ये काम करता है। बाकी इसका पूरा पूरा जो सेटिंग था मैंने आपको बता दिया है। मेरे वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलता हूँ किसी और नए वीडियो में नए टॉपिक से, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।